नज ते मैं हो रेनुगा तो आप सबका मेरा यूट्उब चैनल में बहुत भोश्वागत है तो और अगर आप मेरे यूट्उब चैनल पे नहे हो तो चैनल को सबस्क्राइब किजए और शाथ मैं बेल वीडियो को प्रेइस करके आपको सबसे पहले मिले कि तो आज की वीडियो में मैं आपको चने दल का रसा बना के दिखाने वाली हूँ जिसे महराटी लेंग्विज में कटाची अम्टी भी कहते है और आप इसे चावल के साथ सर्वक कर सकते हो तो चने दल का रसा बनाने के लिए मेनिया एक कप चने की दल ली है तो यह 100 ग्रैम है तो सबसे पहले अभी हमें इसमें एक गलास पानी डाल के इसे आदे गंटे तक भीगो के रखना है तो अभी यह दाल अच्छे तरह से भीग चुकी है तो अभी हमें इस दाल को पकाना है तो मेनिया सारी दाल को कुकर में डाल दिया है फिर हमें इसमें आदा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है फिर उसके बाद अभी हमें इस कुकर की पास शिटिया निकालके इस दाल को पका लेना है तो अभी कुकर की शिटिया हो चुकी है और ये कुकर भी थंडा हो चुका है और यह दिखिए अभी हमारी यहाँ चने की डाल पक चुकी है तो आपको इस प्रमान में इसे पकाना है तो इसके बाद अभी हमें इसका जो पानी है वो सारा इसका निकाल लेना है तो अभी हम इस पानी से ही इसका रसा बनाने वाले है तो मैंने एक बरतन में इसका सारा पानी निकाल लिया है फिर हमें इसमें से दो चमच पके हुई दाल लेनी है रसा बनाने के लिए तो बचे हुई दाल की आप पुरन पुरी बना सकते हो तो मैंने इस पे एक वीडियो बनाया है तो आप पुरान पुरी कैसे बना सकते हो तो आपको उस वीडियो का link इस वीडियो के eye button में मिल जाएगा तो मैं इस वीडियो के description में भी उस वीडियो का link दे दूँगी फिर उसके बाद अभी हमें इस रसा का बनाना है तो उसके लिए मैं दे घ्यास पे खुए उसके बास ऑभी इसारे अधर को अधर आचाझी मैं उसके चुकते हैं तो आप यह जगाए चला हैं फिर उसके पास अभी हमें इसमें एक बारी कट किया हुआ नारियल डालना है फिर उसके पास अभी हमें इसमें एक चमच तेल डालना है और इसे हमें अच्छी तरह से फ्राय कर लेना है तो अभी ये नारियल भी तेल में अच्छी तरह से फ्राय हो चुका है तो इसे भी मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ फिर उसके बाद अभी हमें इसमें एक बड़े साइज में कट किया हुआ प्यास डालना है तो आप इसे बारिक साइज में भी कट कर सकते हो फिर इसे भी हमें अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राय करना है तो अभी प्यास भी अच्छी तरह से ब्राउन हो चुका है तो अभी हमें इन सारे इंगेडेंस को एक मिक्सर के बर्तन में डालना है फिर उसके बाद अभी हमें इसमें साथ या आठ लसुन की कलिया डालने है फिर उसके बाद हमें इसमें एक कप बारिक कटके हुए हरी दन्या डलने हैं फिर उसके बाद हमने जो चनी की दल पकाई हुई थी तो वो इसमें सारी डाल देनी है और उसके बाद अभी हमें इसमें पानी डल के इसका बारिक पेश्ट बनाना है तो अभी ये मसाला बन के तयार हो चुका है तो मैंने यहां रस्ता बनाने के लिए घ्यास पेक बरतन रख दिया है फिर हमें इसमें 6 चमच चेल डलना है फिर तेल सोड़ा गरम होने के पास हमें इसमें आदा चमच राई डलनी है फिर राई तर्तरने के पाद अभी हमें इसमें आदा चम्मच जीरा डालना है और इसे हमें तेल में फ्राइ करना है फिर उसके पाद अभी हमें इसमें 5-6 लसुन की कल्या डालने है फिर उसके पास अभी हमें इसमें 7-8 कडिपता डालने हैं और इन्हें हमें तेल में फ्राय कर लेना है फिर हमें इसमें आदा चम्मच हल्जी पाउडर डालने हैं फिर उसके पास हमें इस तेल में स्वादनुसा लाल मेंच पाउडर डालने हैं तो उसके बाद अभी हमें इन सारे इंगिर्डेंस को आच्छे से मिक्स करना है फिर उसके बाद हमने जो चेने डाल में से पानी निकाला था तो वो इसमें सारा डाल देना है फिर उसके बाद हमें इसमें चार चमच इमली का पेष्ट डालना है तो हम टमाटर की जगा इमली का पेष्ट इस्तिमाल करने वाले है फिर उसके बाद अभी हमें इसमें स्वादनुसा नमक डालना है फिर उसके बाद हमें इसमें स्वादनुसा चिनी डालनी है तो आप चिनिक के जगा गुड का भी समल कर सकते हो तो उसके बाद हमें इन सारे इंडिडेंस को अच्छे से मिक्स करना है और हमें इस रसा को 10 मिनिट तक अच्छे से पकाना है तो आप अपने हिसाब से इसमें पानी आड़ कर सकते हो आपको जितना रसा चाहिए उतना तो अभी इस रसा में उबालाना शुरू हो चुका है तो आप ऐसे ही आसानी से घर में चने दालित का रसा बना सकते हो तो आज की वीडियो में इतना ही तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में So thanks friends, watch my video.